हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर स्वाति शर्मा English Sutra में आप सभी का स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सभी? आज थोड़ा लेट हो गया है आ, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थक गई थी, तो इसलिए आ, लेकिन फिर भी मैंने सोचा those who are waiting for me उनके लिए मैं वीडियो ज़रूर बनाऊँ। तो इसलिए आज हमारा है डे सिक्सटीन है I think, हाँ डे सिक्सटीन है आज का। और डे सिक्सटीन पे मैं आप लोगों के लिए ग्रामर के और लिटरेरी टर्म्स के कुछ क्वेश्चंस लेकर आई हूँ। तो देखिए आज का हमारा डे सिक्सटीन है hard work plus dream plus dedication is equal to success. सबसे पहले सपने देखना, उन सपनों को हार्डवर्क के द्वारा पूरा करने की हिम्मत दिखाना और लगातार लगन जो है उसमें अपनी लगे रहना, तभी सक्सेस आता है। ये नहीं आज सोचा केवल आज मेहनत करी और कल फिर हाथ पे हाथ रख के बैठ गए। जब आप लगातार किसी चीज़ को काम करते हैं तभी पूरी जो कॉस्मिक जो भगवान भी यानी कॉस्मिक जो आपको एक हेल्प मिलती है वो भी तब मिलती है जब आप लगातार जो किसी काम को करते ही करते हैं। तो चलिए इसी चीज़ के साथ शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। और आज का सेशन है ये। सबसे पहले ग्रामर वाले क्वेश्चंस हैं, जैसे मैंने आपको कल भी बताए थे, मिक्स Errors के क्वेश्चंस हैं। तो आज पहला क्वेश्चन आपका ये है, perhaps you know that I have passed the examination in 1990। तो चलिए बात करते हैं इस क्वेश्चन में गलती क्या है। अगर हम बात करें तो एक आप लोगों को सभी को टेंस के बारे में पता होगा, पास्ट इंडेफिनेट टेंस। अगर पास्ट ईयर दे रखा हो, अगो दे रखा हो, यानी कि पास्ट का प्रेजेंट से कोई लेना देना ना हो, तो हम यूज करते हैं second form of verb, that is एक मिनट, पास्ट इंडेफिनेट टेंस का यूज करते हैं। पास्ट परफेक्ट तब यूज करते हैं जब सिचुएशंस दो दी हुई हो, क्योंकि वो पास्ट में पास्ट है। तो अब आप ये देखिए कि ये जो सेंटेंस है, perhaps you know that I have pass the examination, कि मैंने एग्ज़ाम पास करा था नाइनटीन नाइंटी में, इस साल का प्रेजेंट से कोई लेना देना नहीं है, तो यहाँ पर इसमें आएगा हैव नहीं आएगा, I pass the exam in nineteen ninety। तो इसमें एरर है बी पार्ट में। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, the present president of the United States, the present president of the United States is thinking of becoming the most supreme leader of the world. अब बेचारे अभी जो बने हैं वो तो नहीं सोच रहे, मगर इससे पहले जो थे वो ज़रूर सोच रहे थे। तो Is thinking of becoming the most supreme. आप जानते हैं सुप्रीम जो है वो एब्सोल्यूट एडजेक्टिव है, ये एब्सोल्यूट एडजेक्टिव है। जो एब्सोल्यूट एडजेक्टिव्स होते हैं उनकी कंपैरेटिव या सुपरलेटिव डिग्री नहीं होती, वो माने ही सुपरलेटिव जाते हैं, उनमें मोर या मोस्ट का यूज़ नहीं करते, इसीलिए ये यहाँ पर ये गलत है और इस पार्ट में एरर है सी में। दैट इज़ सुप्रीम, एब्सोल्यूट और परफेक्ट, uh, ये सारे के सारे जो हैं वो एब्सोल्यूट एडजेक्टिव्स होते हैं और इनमें हम यूज़ नहीं करते, मोर या मोस्ट का यूज़ नहीं करते। Now the next question is, the train is supposed to arrive at 10 a.m. yesterday, uh, but it was an hour late. अब आप इस क्वेश्चन को देखिए, फिर वही चीज़ इसमें आ रहा है yesterday. Was uh, the train is supposed, is suppose नहीं आएगा, was आएगा। अब ये क्या है, the train was supposed to, train जो है वो 10 बजे आनी थी यस्टरडे, पास्ट इंडेफिनिट टेंस, तो was suppose to ये हो गया, इसका भी हमारा आंसर हुआ B. Now the next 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 question is, despite of good monsoon this year the production of food grain in the country did not go up. अब आप लोगों को ये पता होगा कि डेस्पाइट और इन स्पाइट ऑफ एक ही होते हैं, इनका मतलब होता है के बावजूद। इन स्पाइट अपने साथ ऑफ लेता है, डिस्पाइट अपने साथ ऑफ नहीं लेता, तो ये ए पार्ट में एरर है, या तो ऑफ हटा दीजिए या इन स्पाइट लगा दीजिए, दोनों में से कुछ भी लगा दीजिए, द क्वेश्चन जो है वो ठीक हो जाएगा। और ये देखिए क्वेश्चन है, hardly as I stepped out of my house when I saw some policemen coming towards my house. तो ये मैंने आपको बताया था कि हार्डली जो है वो एक एडवर्ब है, हार्डली एक एडवर्ब है। एडवर्ब जो मॉडिफाई करता है वो वर्ब को, एडजेक्टिव को या एडवर्ब को मॉडिफाई करता है। तो यहाँ पर अगर हमारा ये वाला सेंटेंस वर्ब की सेकंड फॉर्म है तो यहाँ हैड लगेगा। हैड लगने का रीज़न है कि जो काम पहले हो गया वहाँ पे perfect tense, past perfect tense, और जो काम बाद में हुआ पास्ट इंडेफिनिट टेंस, क्योंकि पास्ट परफेक्ट को पास्ट इन पास्ट जो है वो कहा जाता है। तो इसका आंसर है hardly had I stepped out, तो ये आएगा ए। अब जरा क्वेश्चन नंबर सिक्स को ध्यान से पढ़िएगा। Yavanika is one of the latest additions to good drama which appeared in recent times. Mostly आज ये टेंसेस पे हैं। इसमें आपको दिख रहा है रीसेंट टाइम, हाल ही में, हाल ही में रिसेंटली uh, को अगर हम बदल के रिसेंट टाइम कर देते हैं, हाल ही में, तो या येट आता है या आ, मतलब इसी समय के लिए जो चीज़ पास्ट से शुरू हुई मगर अभी प्रेजेंट में है और पास्ट मतलब एक चीज़ जो है वो ख़त्म हो चुकी, एक चीज़ हो चुकी है, वो पास्ट में हो चुकी है मगर उसका रिलेशन प्रेजेंट से अभी भी है, तो ऐसी स्थिति में हम जो टेंस यूज़ करते हैं वो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस यूज़ करते हैं। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि I have studied well for the examination, जो कि अभी एग्जामिनेशन मान लीजिए पेपर से एक दिन पहले मैं आपसे कहूँ कि आई हैव स्टडीड वेल, तो भाई पढ़ाई तो ख़त्म हो गई, तो मैं हैव क्यों लगा रही हूँ? इसका रीज़न है कि अभी उस पेपर के होने का अगले दिन होने वाले उस उस पढ़ाई का अगले दिन होने वाले पेपर से संबंध है, तो हम लगाएंगे हैव। हम पेपर देके बाहर आए, हमने कहा आई स्टडीड वेल, तो जब उसका कोई मतलब नहीं रह जाता प्रेजेंट से तो हम लगाते हैं पास्ट फॉर्म, यानी कि वर्ब की सेकंड फॉर्म। लेकिन जब आ, किसी पास्ट में ख़त्म हुए काम का असर प्रेजेंट में भी देखने को मिलता है तो हम यूज़ करते हैं परफेक्ट टेंस। अब ये देखिए, Yavanika is one of the latest additions to good drama which appeared, ये पास्ट टेंस नहीं होगा चूंकि रिसेंट टाइम्स है तो यहाँ आएगा which have appeared in recent times. तो रिसेंट टाइम्स की वजह से यहाँ पे परफेक्ट टेंस का यूज़ किया जाएगा। Now the next question is, no other hill station is as beautiful as Darjeeling with its scenic beauties. पहली बात तो हम बात करते हैं ब्यूटीज़ की। अब भाई ब्यूटीज़ होता है या नहीं होता है, पहले तो हम चलो इसी विषय में बात कर लेते हैं। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि ब्यूटी जो है that's a uncountable noun, that's an uncountable noun. तो ब्यूटी जो है वो अनकाउंटेबल नाउन के रूप में अगर यूज़ होती है तो कोई ब्यूटीज़ वगैरह कुछ भी यूज़ नहीं होता। लेकिन अगर ब्यूटी का मतलब है खूबसूरत लड़की, यानी कि ब्यूटी मीन्स होता है ब्यूटीफुल गर्ल, तो जी बिल्कुल ब्यूटी जो है वो काउंटेबल हो जाती है और ब्यूटीज़ हो जाता है। तो यहाँ पर ये ब्यूटीज़ इसका प्लूरल हो जाता है। लेकिन अगर ये अनकाउंटेबल नाउन है तो ब्यूटी का ब्यूटी ही रहता है। तो जरा अब ये वाला देखिए, no other hill station is as beautiful as Darjeeling with its scenic beauties. तो भाई प्राकृतिक सुंदरता की बात कर रहे हैं तो ब्यूटीज़ बिल्कुल भी नहीं आएगा। हाँ, with its with its beauties होता तो भाई सोच सकते थे कि ब्यूटीफुल गर्ल्स के बारे में बात की जा रही है। अब जरा क्वेश्चन नंबर एट देखिए, since the two parties each won the same number of seats, the minority party holds the balance of power. पहली बात तो ये मैंने आपको कल भी बताया था कि अगर सेंटेंस में सिंस आ रहा है तो आपको दो ही टेंस यूज़ करते हैं, परफेक्ट टेंस या परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। अब यहाँ पर भी देखिए, क्यों जब से जी भाई, क्योंकि the two parties each have one. अब यहाँ पर देखिए, अब हम यहाँ क्या लगाएं, ईच के बाद हैज़ लगाएं या हैव लगाएं, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है जी। ईच के बाद हैज़ लगाएं या हैव लगाएं। अब मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा, देखिए अगर ये सेंटेंस ऐसे होता, each of the two parties, तो यहाँ हमारा सब्जेक्ट था ईच, तो हमारा वर्ब आता हैज, ठीक है। लेकिन the two parties, two parties each, यहाँ हमारा सब्जेक्ट ईच नहीं है। अगर ईच बीच में आता है और उससे पहले प्लूरल नाउन आ रहा है तो वो सब्जेक्ट इसे माना जाता है, नॉट दिस. तो यहाँ पर टू पार्टीज ईच हैव आता है। तो ये इतनी ही नॉलेज मत रखिएगा कि जहाँ ईच दिखा वहाँ सिंगुलर वर्ब ही यूज़ होता है। अगर ईच के पहले सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल ही यूज़ किया जाएगा। तो यहाँ पर ये देखिए, since the two parties each have one, तो यहाँ आएगा each have won the same number of seats, the minority party holds the balance of power. Now the next question is, we have paid for our travel and accommodation, so we need only to take some pocket money with us. अब मैं आपको एक चीज़ बताऊं, ओनली ठीक उस वर्ड के पहले लगता है जिसके बारे में वो बात करता है। अब हम यहाँ पे टेक के बारे में बात कर रहे हो तो ओनली बिल्कुल सही है, मगर हम यहाँ पे बात कर रहे हैं पॉकेट मनी की, तो ओनली की पोजीशन गलत है, तो ओनली यहाँ लगाएंगे, so we need to take only some pocket money. तो है तो बी पार्ट में ही एरर, बस ओनली की जगह चेंज करनी है। ओनली ठीक उस वर्ड के पहले लगता है जिसके बारे में वो बात करता है। She was taller than either of her five sister. Either जो होता है वो दो के लिए यूज़ होता है, दो से ज़्यादा के लिए अगर आपको यूज़ करना हो तो आप यूज़ करते हैं any one of her five sisters, ठीक है। She was taller than any one of her five sisters. Treasure Island is one of the best pirate stories that was ever written. अगर कभी भी किसी सेंटेंस में वन ऑफ आ रहा हो और बीच में रिलेटिव प्रोनाउन आ रहा हो तो रिलेटिव प्रोनाउन के ठीक बाद वाला वर्ब उससे पहले आने वाले एंटीसीडेंट के अनुसार लगता है। तो चूंकि ये एंटीसीडेंट प्लूरल है तो यहाँ वॉज ना आके क्या आएगा, वर आएगा, समझे। देखिए वन ऑफ आएगा तो वन ऑफ के बाद कुछ नाउन प्लूरल मगर वर्ब सिंगुलर, लेकिन अगर वन ऑफ के बाद नाउन प्लूरल और बीच में एक क्लॉज दिया हुआ हो तो जो विच दैट वाला क्लॉज होता है वो उसके बाद वो जो वर्ब लेता है वो अपने से जस्ट पहले आने वाले, मतलब जस्ट पहले आने वाले कोई एंटीसीडेंट कहता है, मेरा भी दिमाग ख़राब है, जस्ट पहले आने वाले एंटीसीडेंट, जस्ट पहले आने वाले एंटीसीडेंट <laughs> कर रही हूँ कि अपने से एंटीसीडेंट के अनुसार जो है वो वर्ब लेता है। तो एंटीसीडेंट इज प्लूरल, तो वर्ब भी जो है वो क्या होगा, प्लूरल। तो ये होगा C. अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। No student is as intelligent as my son. ऐसी मम्मियाँ होती हैं वैसे कि भाई कोई और होशियार नहीं है जितना मेरा बच्चा होशियार है। मतलब बात हो है ही, अपने बच्चे सबको बहुत ज़्यादा होशियार लगते हैं, चाहे सच्चाई इसके बिल्कुल उलट हो। तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले इस क्वेश्चन को ऐसे समझिए कि जब भी हमें तुलना जो होती है वो सेम ग्रुप में करनी होती है। अगर हमें तुलना सेम ग्रुप में करनी है तो चाहे नो हो चाहे एनी हो, हम उसके बाद यूज़ करते हैं अदर। अब आप खुद देखिए कि यहाँ पे हमारा जो सेंटेंस है no student is as intelligent as my son, तुलना सेम ग्रुप में है क्योंकि स्टूडेंट और सन, सन भी स्टूडेंट ही है। तो जब सेम ग्रुप में तुलना करते हैं तो वहाँ यूज़ किया जाता है अदर। मान लो ये ये होता no girl is as intelligent as my son, तो ये बिल्कुल ठीक था सेंटेंस। जब ग्रुप सेम होते हैं तो अदर लगाते हैं, जब ग्रुप डिफरेंट होते हैं तो वहाँ पर हम अदर का यूज़ नहीं करते। तो गलती है जी ए पार्ट में। When he was tired he took rest under the shade of a tree. ठीक है, अब एक चीज़ मैं आपको बताऊं कि भाई अगर ये पेड़ है और पेड़ के ठीक नीचे कोई बैठा है तो वो तो अंडर है, लेकिन अगर पेड़ की छाया में कोई बैठा है, पेड़ के ठीक नीचे नहीं, छाया में कोई बैठा है, तो उसके लिए यूज़ किया जाता है इन द शेड. तो under the shade of a tree नहीं आएगा, that will be in the shade of a tree. तो ये होगा आपका B. He said a number of lies, he said a number of lies and then went without saying me goodbye. अब इसके लिए आपको मैं एक जो है एक पोएम आप सब ने अपने बचपन में सुनी होगी और जो अपने बच्चों को सिखाते हैं वो सिखाते होंगे, Johnny Johnny yes papa, eating sugar no papa, telling a lie no papa, open your mouth हा हा हा। वहाँ पे लाई के पहले आता है टेलिंग। तो देखिए इसमें भी है he said a number of lies. Lies जो होते हैं उनके लिए वर्ब यूज करते हैं टेल। तो he told a number of lies, तो यहाँ आएगा he told a number of lies and then went without saying me goodbye. And now the next question is, ये तो हो गए आपके ग्रामर के क्वेश्चंस, और अब चलो हम लेते हैं ये हुए आपके फिगर्स ऑफ स्पीच के क्वेश्चन। तो चलिए पहला क्वेश्चन आप लोगों के लिए, what is the device by which non human and non living nature is credited with human emotion. समझिए, जैसे डैफोडिल्स है, आप लोगों ने बच्चों की किताबों में ये जरूर देखा होगा।
माफ़ कीजिएगा मेरी सुंदर ड्राइंग को, लेकिन ये जो है ऐसे आपने बच्चों की किताबों में ज़रूर देखा होगा। हंसता हुआ सूरज फूल, हंसता हुआ सूरज, हंसते हुए जो है बैंगन, और मतलब नेचर के जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं, हंसता हुआ सूरज, हंसता हुआ बादल। तो ये जैसे मैंने फूल बनाया है, हंसता हुआ फूल बनाया है। तो जब हम नेचर के ऑब्जेक्ट्स को ह्यूमन एट्रीब्यूट्स देते हैं, डांसिंग फ्लावर्स नेचर के एट्रीब्यूट्स है ना, स्माइलिंग सन, मुस्कुराता हुआ सूरज, तो ये इसे कहते हैं pathetic fallacy. That term is known as pathetic fallacy. Now the next question is, authority forgets a dying king. कि अथॉरिटी जो है वो forgets a dying king, मरते हुए राजा को भूल जाती है। अथॉरिटी यानी कि एक एब्स्ट्रैक्ट आइडिया को ह्यूमन बीइंग के तौर पे ले रही है तो उसे क्या कहा जाएगा? पर्सोनिफिकेशन, मानवीकरण। Now the next question is, the term onomatopoeia and oxymoron came from. ये जो टर्म्स हैं ये कहाँ से आई हैं? भाई कहाँ से आएंगी? एक ही जगह से आ सकती हैं, ग्रीस से आई हैं। Now the next question is, almost the whole of modern English poetry is dominated by iambic pentameter, iambic hexameter, iambic heptameter, iambic tetrameter. अगर हम बात करते हैं iambic की तो unstressed, stressed. Pentameter means 10 syllables, यानी कि 5 feet. Hexameter means 12 syllables. ठीक है जी, तो मतलब इस तरीके का है आयम्बिक पेंटामीटर, आयम्बिक हेक्सामीटर, जिसे अलेक्जेंड्रीन भी कहा जाता है। अब ये देखिए फोर्टीन हेप्टामीटर, टेट्रामीटर, देखिए इनके सबके नाम होते हैं, मोनोमीटर, डायमीटर, ट्राईमीटर, टेट्रामीटर। जो टेट्रामीटर होता है फोर फीट यानी कि एट सिलेबल्स। तो ये जितने भी सिलेबल्स हैं, हेक्सा, हेप्टा, ये सब फोर्टीन सिलेबल्स, एट सिलेबल्स। तो अब आप ये देखिए कि ऑलमोस्ट जो हमारी मॉडर्न पोइट्री है, यानी कि जो वो किससे डोमिनेटेड है, तो वो डोमिनेटेड है अनस्ट्रेस, स्ट्रेस और आयम्बिक पेंटामीटर से जो है वो प्रभावित है। अगर कुछ एक पोएम्स को छोड़ दें तो मोस्टली जो पोएम्स हैं वो लिखी जाती हैं आयम्बिक पेंटामीटर में।
A lovelier flower on earth was never sown. इतना खूबसूरत फूल धरती पर कभी नहीं खिला। ये वर्ड्सवर्थ की पोएम में से ली गई है, uh, education of nature, three year she grew in sun and shower. और ये नेचर कंपेयर करती है लूसी को फ्लावर से। तो ये जो है a lovelier flower on earth was never sown, कि अर्थ पे इतना खूबसूरत फ्लावर जो है वो नहीं खिला, तो लूसी को कंपेयर किया जा रहा है फ्लावर से, तो इसीलिए इसमें आएगा मेटाफर। वैसे मेटाफर को ही इम्प्लाइड सिमिली कहा जाता है, तो ये ऑप्शन आई डोंट नो, इसका कंफ्यूज करने वाला है। <coughs> Which of the following, एक minute, <coughs> which of the following is a direct address either to an absent person or to an abstract or inanimate entity. जब हम किसी, अ, व्यक्ति को, किसी जो व्यक्ति जो उपस्थित नहीं है, किसी एब्स्ट्रैक्ट चीज़ को या किसी, अ, नॉन लिविंग थिंग को एड्रेस करते हैं, संबोधित करते हैं, तो उसमें कौन सा figure of speech होता है, तो उसे कहा जाता है that is known as apostrophe. वो figure of speech होती है apostrophe. Pun, pun is a play on words that are similar. Pun है क्या? देखिए पन है क्या figure of speech, आपको मैं इस, अ, सेंटेंस से समझाऊंगी, इन लाइन से समझाऊंगी। An ambassador is the person, an ambassador is the person who lives abroad for the sake of his country, who lies abroad, sorry. Lies जो वर्ड है इसमें पन है क्योंकि इसकी स्पेलिंग सेम है, साउंड सेम है। एक लाइज का मतलब है झूठ बोलना और दूसरे लाइज का मतलब है रहना। तो पन का मतलब होता है प्ले ऑन वर्ड्स, जिसमें एक वर्ड का साउंड सेम होता है मगर मीनिंग दोनों के बिल्कुल डिफरेंट होते हैं। तो आप यहाँ पर ये देखिए, in sound but diverse in meaning, तो इसका आंसर है ए।
Now the next question is which of the following words show oxymoron? Oxymoron का मतलब होता है जब दो ऑपोजिट चीज़ें एक साथ रख देते हैं। तो जैसे यहाँ पर है स्वीट पेन। आज मैं अपनी आ, क्लास में भी पढ़ाते हुए कह रही थी कि भाई तुमसे बिछड़ते हुए मुझे खुशी वाला दुख हो रहा है, तो वो जो खुशी वाला दुख है सेम आज वही क्वेश्चन यहाँ पर आ गया, स्वीट पेन। तो स्वीट पेन का मतलब है कि भाई दर्द भी और जो है वो मीठा भी और दर्द भी, तो स्वीट पेन, तो इसे क्या कहा जाएगा? दैट इज ऑक्सीमोरोन. से तो इसे खट्टा मीठा खुशी वाला दुख। Which figure of speech are employed in this line? Which figure of speech is employed in this line है, ये होना चाहिए। O wild west wind, thou breath of autumn's been. ये शेले की ओड टू वेस्ट विंड से ली गई लाइन है और इसमें शेले जो है वो वेस्ट विंड को संबोधित कर रहे हैं, तो ये figure of speech है अपोस्ट्रोफी। देखिए एक ही फिगर, एक ही सेंटेंस में दो figure of speech भी होती हैं, मगर जो over powering figure of speech होती है उसे माना जाता है। तो इसमें है अपोस्ट्रोफी, क्यों? क्योंकि संबोधित कर रहे हैं, और अपोस्ट्रोफी जरूरी नहीं है इसी सिंबल से हो। अगर आ, किसी व्यक्ति को संबोधित करते हैं तो टर्म्स ऑफ एड्रेस को कॉमा से भी सेग्रीगेट किया जाता है। Which figure of speech is in this line? His honor rooted in dishonor stood and faithful unfaithful kept him falsely true. देखिए ये कितने सारे जो वर्ड्स हैं, falsely true, faithful, honour, dishonour, एक वर्ड के साथ उसका एंटोनिम जब आता है तो उसे क्या कहा जाता है? ऑक्सीमोरोन। देखिए एंटीथीसिस में दो वि, वि, विपरीत आइडियाज को रखा जाता है, ऑक्सीमोरोन में दो विपरीत शब्दों को रखा जाता है। Which of the following sentences has figure of speech called apostrophe? इनमें से कौन से सेंटेंस में apostrophe figure of speech है? O death, here is thy sting. O मृत्यु, ये रहा तुम्हारा दंश। The more haste, the less speed. Death lays his icy hands on king. देखिए इसमें है क्योंकि डेथ को संबोधित किया जा रहा है। The more haste, the less speed, इसमें दो हैं, एपिग्राम भी है और एंटीथीसिस भी है। इसमें एपिग्राम और एंटीथीसिस दोनों हैं, दो डिफरेंट आइडियाज को रखा गया है। Death lays his icy hands personification. तो मैंने तीनों के बता दिए, तो इसका आंसर है ए।
The use of the word with humor, satirical intention so that the meaning is directly the opposite of what is said. ये है आपका आयरनी। आयरनी का जैसे इसका बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल है कि जब ब्रूटस, जब जूलियस सीजर की बॉडी को, जूलियस सीजर को मारने के बाद ब्रूटस ने लोगों से कहा कि सीजर बहुत ज़्यादा अभिमानी हो गया था और बहुत ज़्यादा एम्बिशियस हो गया था, that's why we had to kill him. और मॉब कहती है हाँ हाँ ठीक करा ठीक करा। और जब एंटनी आता है और अपनी स्पीच देता है और कहता है कि सीजर एम्बिशियस नहीं था, सीजर ने अपनी संपत्ति में हर एक किसी के लिए कुछ ना कुछ हिस्सा रखा था, yet Brutus says he was ambitious and Brutus is a noble man. यहाँ Brutus is an honourable man. अब यहाँ पे ऑनरेबल का मतलब यहाँ पर कहीं से कहीं तक भी सम्माननीय नहीं है, बल्कि इसका मीनिंग जो है वो बिल्कुल उल्टा है। अगर कोई लेट आए और आप उसे कहें आज तो बड़ी जल्दी आ गए, तो ये आयरनी है। तो that is irony, verbal irony. What is a literary man or a writer of literary works termed as? एक साहित्यिक व्यक्ति को क्या कहा जाता है? That is literature. Literature उसे कहा जाता है। And the next question is, life is but a walking shadow is an example of. यहाँ लाइफ को मान लिया गया है कि ज़िंदगी और कुछ नहीं एक परछाई है, तो जहाँ मान लिया जाता है वो होता है metaphor. The snakes are hissing and the bees are buzzing is an example of, by snakes हिस हिस कर रहे हैं, बीज बस बस कर रही हैं, ये किसका एग्जाम्पल है? जहां साउंड आए, that is an example of onomatopoeia. That is the example of onomatopoeia. A lie has no legs, झूठ के पैर नहीं होते। वैसे तो ये डेड मेटाफर भी है कि अगर आप इसे कंपेयर कर रहे हैं तो झूठ से आपके जो है ये पैर की इमेज तो बनती नहीं है। और जो है a lie has no legs, तो ये जो है मेटाफर, एक मिनट क्या कर रही हूँ मैं, अगर डेड मेटाफर होता तो लगाते, लेकिन ये है personification. Lie has no leg, lie को ह्यूमन बीइंग से कंपेयर कर रहे हैं तो that is personification. हाँ, लेकिन अगर इसमें डेड मेटाफर होता तो वो सही होता, अगर दिया हुआ होता तो। ओनोमोटोपिया मीन्स, ओनोमोटोपिया का क्या मतलब होता है? Echoing of the sense by the sound movement. तो इसका आंसर है कि भाई जब साउंड के माध्यम से किसी चीज़ के बारे में हमें पता चलता है, शेप के माध्यम से, मूवमेंट से, तो that is onomatopoeia.
Socratic irony is retention to. Socratic irony, irony का मतलब होता है जो बात हम कहते हैं उसका जस्ट उल्टा हो। सॉक्रेटिक आयरनी का मतलब होता है कि जब हम दिखाते हैं कि हमें कुछ पता नहीं है मगर हम जो है लेकिन लोगों को पता होता है, हमें पता है। जैसे टीचर्स करते हैं अपने स्टूडेंट्स के साथ कि भाई जानबूझकर कोई चीज़ गलत बोलते हैं ये जानने के लिए कि उनके स्टूडेंट्स को कितना पता है, तो that is known as Socratic irony. लेकिन दूसरे को पता है कि इन्हें मालूम है ये वाली बात, तो इसे क्या कहा जाता है, that is known as Socratic irony. तो ignorance in place of knowledge. एक वो आपने शब्द अगर सुना हो, चांद बावला, <laughs> मतलब कि हमारे यहाँ पर काफ़ी जो है वो यूज़ किया जाता है जान बावला, जानबूझ के जो बेवकूफ़ <laughs> बनते हैं, दैट इज़ मतलब हैं बहुत होशियार मगर जानबूझ के दिखाते ऐसे हैं कि जैसे उन्हें कुछ आता नहीं है, तो उसे कहते हैं Socratic irony. Love is blind, प्यार अंधा होता है। Love is blind, that's why winged Cupid painted blind. बड़ी प्यारी लाइंस हैं शेक्सपियर की कि love look not with the eyes but with the mind, that's why winged Cupid painted blind. तो प्यार अंधा होता है, दैट इज़, ये कहा गया है पर्सोनिफिकेशन के मामले में, ये पर्सोनिफिकेशन है। एंड आज का लास्ट क्वेश्चन है, how happy is he here, कि यहाँ पर है how happy is he here. यहाँ आप देख रहे हैं एच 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 रिपीट हो रहा है, तो जब कॉन्सोनेंट साउंड रिपीट होता है this is known as alliteration. Thank you very much, मिलते हैं कल, बस चलते हैं, गुड नाइट, बाय बाय।